नमस्कार दोस्तों, तो हम बात कर रहे थे आधुनिक भारत के इतिहास के महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्नों की। तो कुछ प्रश्नों को हमने इससे पिछले वीडियोस में सॉल्व किया था। आज की वीडियो में हम अधिक से अधिक जो महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे उनको डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन कब हुआ? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन हुआ 1907 में। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट हो जाता है। आईएनसी का पहली बार विभाजन हुआ 1907 में। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके नेतृत्व में अंग्रेजी सेना के साथ लड़ते हुए टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई थी? तो इनमें से कौन सा वह था जिसके विरुद्ध लड़ते हुए टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई? तो वो था लॉर्ड वेलेजली। ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट हो जाता है। अगला प्रश्न है, अठारह ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो डब्ल्यू सी बनर्जी अठारह में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट हो जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न महापुरुषों में से कौन भारतीय जागृति का जनक कहलाता है? तो भारतीय जागृति का जनक कहलाते हैं राजा राममोहन राय। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह बिल्कुल सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, 1690 ईस्वी तक भारत में डचों का प्रमुख केंद्र पुलिकट था, बाद में इसका स्थान निम्न में से किसने ले लिया? तो डचों का पहले तो पुलिकट था, तो उसके बाद जो है नागपट्टम जो है डचों का मुख्य केंद्र बन गया। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की आज़ादी के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? तो ये क्वेश्चन जो है बार बार पूछा जाता है। तो जब भारत आज़ाद हुआ तो उस समय ब्रिटेन में प्रधानमंत्री कौन था? तो वो था क्लीमेंट एटली। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट है, क्लीमेंट एटली। अगला प्रश्न है, भारतवर्ष में सिविल सेवाओं का सूत्रपात किसने किया? तो भारतवर्ष में पहली बार जो सिविल सर्विसेज हैं उनको शुरू किया गया कार जो लॉर्ड कॉर्नवालिस है उसके द्वारा। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह सही है। तो ये काफ़ी अच्छा कदम था। अगला प्रश्न है, संयुक्त राज्य अमेरिका में निम्नलिखित में से किसने थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना की? तो वो थी मैडम ब्लाइकी। तो इसने जो है संयुक्त यूएसए में थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना की। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से पहली रेलवे लाइन बम्बई और थाने के बीच में डाली गई थी, तो ये कब डाली गई थी? तो अट्ठारह सौ तिरपन ईस्वी में जो है बम्बई से ठाणे के बीच में पहली रेलवे लाइन बिछाई गई, तो अट्ठारह सौ जो है फिफ्टी थ्री, एटीन फिफ्टी थ्री, अठारह सौ तिरपन में। अगला प्रश्न है, कलकत्ता नगर की स्थापना किस वर्ष हुई? तो कलकत्ता नगर की स्थापना हुई 1690 ईस्वी में। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह सही है, 1690 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, अंग्रेजों ने दक्षिण भारत में अपनी प्रथम फैक्ट्री कहाँ पर स्थापित की? तो अंग्रेजों ने पहली फैक्ट्री जो अपनी लगाई थी वो लगाई थी मसूलीपट्टनम में। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एकमात्र गवर्नर जनरल वायसराय भारत में मारा गया? तो लॉर्ड मेयो जो है, यह गवर्नर जनरल जो है एकमात्र ऐसा गवर्नर जनरल था जो कि भारत में मारा गया। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? तो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की थी मदन मोहन मालवीय जी ने। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश काल में दिल्ली से पहले भारत की राजधानी कहाँ थी? तो ब्रिटिश काल में भारत की राजधानी दिल्ली से पूर्व थी कलकत्ता में। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक तिथि को जवाहरलाल नेहरू ने रावी के तट पर ठीक अर्धरात्रि का समय होते ही राष्ट्रीय तिरंगा ध्वज फहराया था? तो वो कौन सी तारीख थी? तो वो थी 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को। 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को जवाहरलाल नेहरू ने रावी के तट पर आधी रात को तिरंगा झंडा फहराया था। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पेशवाओं में से कौन नाना साहेब के नाम से प्रसिद्ध थे? तो नाना साहेब के नाम से प्रसिद्ध थे बालाजी बाजीराव। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही है। इनको नाना साहेब के नाम से भी जानते थे। तो ऑप्शन नंबर जो बी है बालाजी बाजीराव। अगला है, 1690 ईस्वी तक भारत में डचों का प्रमुख केंद्र पुलिकट था और बाद में इसका स्थान कहाँ बदला गया? तो बाद में इसका स्थान हो गया कोचीन। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट है।
अगला प्रश्न है, जयप्रकाश नारायण निम्न में से किस एक से संबंधित थे? तो जयप्रकाश नारायण कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से संबंधित थे, यानी कि कांग्रेस समाजवादी दल से संबंधित थे। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही है, जयप्रकाश नारायण कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी। अगला प्रश्न है, भारत में जिस प्रथम राजनीतिक संगठन की स्थापना 1838 में हुई उसका नाम क्या था? तो उसका नाम था जमींदारी एसोसिएशन। तो जमींदारी एसोसिएशन का जो गठन था वह 1838 में इसकी स्थापना हुई थी। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रांतिकारियों के एक गुप्त समाज अभिनव भारत का गठन किया गया था, तो ये किसने किया था? तो ये किया था बी डी सावरकर के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने सबसे पहले स्वराज शब्द का इस्तेमाल किया था? तो स्वराज शब्द का सबसे पहले इस्तेमाल करने वाले व्यक्ति थे बाल गंगाधर तिलक। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली की नींव किसने रखी थी? तो ये किसके द्वारा पढ़ी गई थी ये देखेंगे। तो 1835 में मैकाले के मिन्यूट से जो है भारत में सबसे पहले आधुनिक शिक्षा प्रणाली की नींव पड़ी थी। तो मैकाले की नीति उसको कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट है। अगला प्रश्न है, पंजाबी की प्राचीनतम रचना निम्न में से किसकी है? तो बाबा फरीद की जो है रचना है, पहली रचना। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही है। अगला प्रश्न है, पंजाब में अमृतसर नगर को स्थापित किसके द्वारा किया गया था? तो गुरु रामदास जी के द्वारा पंजाब में अमृतसर नगर की स्थापना की गई थी। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सिविल सेवा में चुने गए पहले भारतीय का नाम क्या था? तो वे थे सत्येंद्र नाथ टैगोर। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वर्ष All India Trade Union Congress का बंबई में गठन हुआ था? तो All India Trade Union Congress का जो गठन है वह बंबई में हुआ था 1920 ईस्वी में। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट हो जाता है। अगला प्रश्न है, प्रथम आंग्ल सिख युद्ध कब हुआ था? तो जो पहला आंग्ल सिख युद्ध है वह हुआ था 1845-46 में। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध किसके बीच हुआ था? तो पहला जो आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था वो हुआ था हैदर अली और अंग्रेजों के बीच में। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीपू सुल्तान ने बादशाह की उपाधि कब धारण की? तो सत्रह सौ सत्तासी ईस्वी में टीपू सुल्तान ने बादशाह की उपाधि धारण की। ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत किस वर्ष लौटे? तो ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार पूछा जाता है। तो 1915 में महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत आए थे। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइमन कमीशन की नियुक्ति निम्न में से किसके कार्यकारण के विचार करने के लिए की गई थी? तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 जो था उसके उस पर विचार करने के लिए साइमन कमीशन की नियुक्ति हुई थी और वह भारत आया था। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट है। अगला प्रश्न है, किस वर्ष वैसाखी के दिन 13 अप्रैल को गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की नींव रखी थी? तो गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की नींव रखी सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में। तो ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस आंदोलन में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने मुख्य भूमिका निभाई? तो जो बारदौली सत्याग्रह हुआ था उसमें सरदार वल्लभ भाई पटेल ने मुख्य भूमिका निभाई थी। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रशासन भारत में कब समाप्त हुआ? तो अट्ठारह सौ अट्ठावन से जो है ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रशासन समाप्त हुआ और तब वो ब्रिटिश सरकार के अधीन आ गया। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन इंडियन ट्रेड यूनियन कांग्रेस का 1920 ईस्वी में पहले अध्यक्ष बने? तो वे थे लाला लाजपत राय। ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही है। अगला प्रश्न है, छत्रपति शिवाजी की माता का क्या नाम था? तो इनकी माता का नाम था जीजाबाई। छत्रपति शिवाजी की माता का नाम था जीजाबाई। तो ऑप्शन नंबर जो बी वह राइट है। अगला प्रश्न है, आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना कब, कहाँ और किसके द्वारा की गई? तो ये जो है 1943 में सिंगापुर में सुभाष चंद्र बोस के द्वारा आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना की गई। ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट है।
अगला प्रश्न है, भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान निम्नलिखित में से किसने फ्री इंडियन लीजन नामक सेना बनाई? तो सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा ही यह सेना बनाई गई थी, फ्री इंडियन लीजन। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना की? तो दादा भाई नौरोजी के द्वारा ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना की गई। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा? तो सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा सबसे पहले राष्ट्रपिता कहा गया महात्मा गांधी जी को। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मराठा राज्य का दूसरा प्रवर्तक किसे कहा जाता है? तो मराठा राज्य का दूसरा प्रवर्तक कहा जाता है बालाजी विश्वनाथ को। तो ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न है, रणजीत सिंह के समय पंजाब की राजनीतिक राजधानी कहाँ थी? तो रणजीत सिंह के समय पंजाब की जो राजनीतिक राजधानी थी वह थी लाहौर। तो ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरंदर की संधि किसके बीच हुई थी? तो पुरंदर की जो संधि है वह मुगल और मराठाओं के बीच में हुई थी। तो ऑप्शन नंबर सी राइट है। अगला प्रश्न है, जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जिम्मेदार जनरल डायर को निम्न में से किसने मारा? तो उधम सिंह ने जनरल डायर को मार गिराया था, उसको गोली मारी थी। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही है। अगला है, निम्न में से किस सिख गुरु के नेतृत्व में सिख राजनीतिक व सैनिक शक्ति के रूप में संगठित हुए थे? तो गुरु गोविंद सिंह के नेतृत्व में सिख संगठित हुए थे। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट है। अगला है, भारत में अंग्रेजों की सर्वश्रेष्ठता किस युद्ध से स्थापित हो गई? तो बक्सर के युद्ध के बाद जो है अंग्रेजों की सर्वश्रेष्ठता यहाँ पर सिद्ध हो गई थी भारत में। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किया था? तो बक्सर के युद्ध में हेक्टर मुनरो जो है अंग्रेजी सेना का सेनापति था। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट है। अगला है, निम्नलिखित में से किस एक के साथ भारत में सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हुआ था? तो दांडी मार्च जब चल रहा था उसी दौरान जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन की भी शुरुआत हुई थी। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही है। अगला प्रश्न है, दक्षिण अफ्रीका से लौटने के पश्चात गांधी जी ने प्रथम सफल सत्याग्रह आरंभ कहाँ और कब शुरू किया? तो चंपारण में इन्होंने जो है पहला सत्याग्रह शुरू किया था। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट है।
अगला है, औरंगजेब द्वारा लगाए गए जजिया कर की वसूली किस उत्तर मुगल शासक ने बंद करवा दी थी? तो बहादुर शाह प्रथम के द्वारा जजिया कर को बंद कर दिया गया था, जो कि औरंगजेब ने लगाई थी। तो ऑप्शन जो सी है वह राइट है। अगला है, प्रिंसेप्स ऑफ जीसस नामक पुस्तक निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखी गई थी? तो ये लिखी गई थी राजा राम मोहन राय के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट है। अगला प्रश्न है, रैयतवाड़ी प्रथा प्रारंभ की थी। तो रैयतवाड़ी प्रथा प्रारंभ की थॉमस मुनरो के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट है। अगला है, निम्न में से कौन फेबियन आंदोलन का प्रस्तावक था? तो एनी बेसेंट जो थी वे फेबियन आंदोलन की संस्थापक थी। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मराठों और अफगानों के बीच हुई तृतीय पानीपत युद्ध के समय निम्नलिखित में से कौन मराठों का पेशवा था? तो जो मराठों और अफगानों के बीच में तीसरा पानीपत का युद्ध हुआ उस समय मराठों का जो पेशवा था वो था बालाजी बाजीराव। ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारत में द्वितीय पुर्तगाली गवर्नर था? तो दूसरा पुर्तगाली गवर्नर था अल्फांसो द अल्बुकर्क। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोवा को सबसे पहले यूरोप के किस देश के निवासियों ने उपनिवेश बनाया था? तो पुर्तगाल के निवासियों ने गोला, गोवा को उपनिवेश बनाया था और बनाया था 1510 में। अगला है, नादिर शाह का आक्रमण किस मुगल शासक के शासनकाल में हुआ था? तो मोहम्मद शाह के शासनकाल में नादिर शाह का आक्रमण हुआ था। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किन्हें गांधी जी ने अपना राजनीतिक गुरु माना था? तो गांधी जी ने गोपाल कृष्ण गोखले जी को अपना राजनीतिक गुरु माना था। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट है। अगला प्रश्न है, कर्नाटक युद्ध किन किन के मध्य लड़ा गया? तो जो कर्नाटक युद्ध है वह लड़ा गया अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह ईस्वी में दादा भाई नौरोजी द्वारा निम्नलिखित में से किस एक शहर में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना की गई? तो दादा दादा भाई नौरोजी के द्वारा लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना की गई। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट हो जाता है। और अंतिम प्रश्न है आज की इस वीडियो का, निम्न में से कौन फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी का जनक था? तो वह था कोलबर्ट। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही है, कोलबर्ट।
तो दोस्तों, इस तरह से हमने काफ़ी महत्वपूर्ण आधुनिक भारत के इतिहास के प्रश्नों को इस वीडियो में डिस्कस किया। जल्दी ही हम आपके लिए एक सीरीज़ लेके आएंगे जिसमें कि हम बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को MCQs के रूप में डिस्कस करेंगे और ये सीरीज़ जो है हमारी सामान्य ज्ञान से संबंधित होगी। तो दोस्तों, यदि आप कुछ सुझाव देना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। यदि आपको किसी क्वेश्चन में डाउट लगता है तो आप ज़रूर उसको भी कमेंट में लिख करके हमें बता सकते हैं। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो इसी तरह से जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।